हम धर्म रक्षण और हिंदू रक्षण और हिंदू राष्ट्र की स्थापना का कार्य कर रहे हैं। इस राह पर संघर्ष अटल है। संघर्ष यानी प्रतिकूलता, और प्रतिकूलता में अगर हमें स्थिर और आनंद से अगर जीवन आगे लेके जाना है तो हमें साधना करनी होगी। मोटिवेशनल स्पीच देने के बाद एक दो दिन के लिए उत्साह निर्माण होना और साधना के बल पर, अंतर्गत चेतना के जागृति के बल पर निरंतर उत्साह में रह के कार्य करना, ये साधना का जीवन का सबसे बड़ा एक फल होता है। तो साधना यानी करना क्या है हमें? तो हम सब धर्मवीर है, हम सब धर्म योद्धा है। हमको नाम जप करना होगा और जितना निरंतरता से कर पाए उतने निरंतरता से करना होगा।
बंधु, अभी हम जो धर्म का कार्य करते हैं तो यह धर्म का कार्य करते समय साधना की आवश्यकता क्या है, साधना के बल की आवश्यकता क्या है, इस विषय पर हमें उद्बोधन होगा। सदगुरु डॉक्टर चारुदत्त पिंगले जी इस विषय में हमारा मार्गदर्शन करेंगे। मैं उनसे प्रार्थना करता हूं कि वो हमें मार्गदर्शन करें। हिंदू राष्ट्र स्थापना के दृष्टि से साधना का महत्व, इस विषय पर वो हमें संबोधित करेंगे।
इस अधिवेशन में उपस्थित सभी संतों को प्रणाम करता हूँ। व्यासपीठ पर उपस्थित मान्यवर तथा सभागृह में उपस्थित मेरे धर्मबंधु भगिनी, आप सभी को मेरा प्रणाम। साधकत्व वाले अर्जुन के माध्यम से दुर्जन का नाश करने वाले भगवान श्री कृष्ण तथा इस कलयुग के अंधकार में साधक और धर्मनिष्ठों की निर्मित कर हिंदू राज्य यानी राम राज्य की एक लक्ष्य देने वाले गुरुदेव सच्चिदानंद परब्रह्म डॉक्टर आठवले जी, इनके चरणों में वंदन करके मैं मेरे विषय को प्रारंभ करता हूँ। हम हिंदुत्व का, हिंदू राष्ट्र का कार्य करते हैं। हो सकता है कि मैं जो अभी बता रहा हूँ वो प्रश्न किसी ने आपको पूछा हो या आपके मन में भी वो प्रश्न आया हो। हम 100 करोड़ हिंदू हैं भारत में और हम संख्या में ज़्यादा है, फिर भी हम प्रताड़ित क्यों हैं? हम वेदों की परंपरा से आए, हम उपनिषद, हम भगवान गीता, भगवान श्री कृष्ण के गीता की परंपरा से आए। हमारे पास सबसे सामर्थ्यशाली ग्रंथ है।
सनातन धर्म परंपरा और ये सनातन संस्कृति लाखों वर्ष की एकमात्र जीवित संस्कृति है, परंतु आज इस भारत भूमि में हिंदू ही क्यों प्रताड़ित है और हम अपना संघर्ष अपने अधिकार को पाने में सफल क्यों नहीं हुए, ये प्रश्न शायद समाज में कोई आपको भी पूछता होगा या कभी आपके भी मन में आया होगा। अब हम सनातन हिंदू धर्म अनुयायी हैं, हमारा बलस्थान क्या है, हमारा बल क्या है और कौन से बल से हारने के बाद या कौन से बल के अभाव में हमारा पराजय हो रहा है, इसकी चिंता इस अधिवेशन में अत्यंत आवश्यक है, ऐसे मुझे लगता है। क्योंकि जिस हिंदू राष्ट्र की स्थापना हम करना चाहते हैं और जिस हिंदुत्व की रक्षा करना चाहते हैं, वो हिंदू धर्म हमें क्या सिखाता है और वो हमसे क्या चाहता है, इस बात की चर्चा और चिंतन मनन और आचरण हम ना करें तो फिर ये पराभव की श्रृंखला रुकेंगी कैसे? ऐसे प्रश्न अधिकतर संतों के मन में आता है, यह हमें समझने की आवश्यकता है। अब ये हिंदू धर्म एक मनुष्य देह में आने के कारण हमें एक ध्येय देता है, ईश्वर प्राप्ति, आनंद प्राप्ति, ब्रह्म स्वरूप की प्राप्ति। और इस ध्येय को जानकर इस ध्येय के तरफ अग्रसर होने की प्रक्रिया हम सभी के माध्यम से होना अपेक्षित है। आज हम यहाँ पर जो एकत्रित आए हैं, हम में से कुछ लोग पूजा पाठ, कीर्तन, तीर्थ क्षेत्र, इसी के साथ अभी हम राष्ट्र रक्षण और धर्म रक्षण के कार्य में जुड़े हैं। हम में से कुछ लोग गुरु जीवन में आने के कारण गुरु के माध्यम से हमारी व्यक्तिगत उपासना करते हुए समष्टि रूप में धर्म की रक्षा, समाज सहाय, राष्ट्र रक्षण या धर्म रक्षण आदि कार्यों में हम लिप्त हैं। हम में से कुछ माँ भारती को देवता मानकर उसके कार्य के प्रति समर्पित हो रहे हैं, परंतु एक हिंदू होने के नाते और एक हिंदू राष्ट्र निर्मित के एक धर्मवीर होने के नाते हमारे जीवन में साधना का क्या महत्व है, यह हमें समझना अत्यंत आवश्यक है। अब हिंदुत्वनिष्ठों की जो वर्तमान स्थिति है, हम अलग अनेक प्रांतों में जाते हैं, अनेक संगठनाओं से मिलते हैं, तो हमें दो बातें ध्यान में आती है कि हिंदुत्वनिष्ठों को एक तो धर्म के बारे में पता नहीं है और दूसरी बात, हमें धर्म की रक्षा करना है तो उसके लिए साधना करना है, ये उन्हें पता नहीं है। वैसे अगर हम आध्यात्मिक मार्गी है तो ईश्वर का कार्य या धर्म कार्य है तो ईश्वर को किसी की मदद लेने की तो आवश्यकता नहीं होती है, परंतु जब ईश्वर अवतार लेता है तो वो किसी को माध्यम बनाता है, और हम अगर ईश्वर के माध्यम हो पाए तो हमारे व्यक्तिगत जीवन की सफलता और समष्टि जीवन की सफलता हम साध्य कर सकते हैं। प्रत्येक हिंदू धर्माभिमानी है क्या? क्योंकि अगर हम हिंदू की बात करते तो कोई कहते हैं अरे बहुत से हिंदू तो सेक्युलर है, कोई कहता है हिंदू कम्युनिस्ट है, कोई कहता है लेफ्टिस्ट है, कोई कहता है एथिस्ट है, परंतु हम मानते कि सब हिंदू धर्माभिमानी है। तो सही धर्माभिमान या खरा धर्माभिमान कैसे निर्माण होता है, वो प्रक्रिया हमें जानने की आवश्यकता है। अब मैं हिंदू हूँ और हिंदू धर्म पर प्रेम है और वो अभिमान है, परंतु मुझे हिंदू धर्म का ज्ञान नहीं है। मुझे धर्म ने जो बातें बताई वो मेरे आचरण में नहीं आती है। तो खरा धर्माभिमान यानी क्या है कि जब सबसे पहले हमें धर्म शिक्षा, हम धर्म के बारे में जानते हैं तो धर्म की महत्ता क्या है, उसकी उपयोगिता क्या है, उसके बिना जीवन कैसे अधूरी है, ये जानने के बाद जब हमारे बुद्धि का निश्चय होता है तब हमारा अभ्यास या उसका आचरण शुरू होता है, और इस अभ्यास या आचरण को ही साधना कहा जाता है। और इस अभ्यास और आचरण के बाद जब हमें आध्यात्मिक अनुभूति आना प्रारंभ होती है, हम धर्म को, अध्यात्म को अनुभव करने का प्रयास करते हैं, वो जो चेतना की अनुभूति है उसके बाद जो हमारे अंदर धर्म के प्रति प्रेम निर्माण होता है वो खरा धर्माभिमान है। खरे धर्माभिमान का लक्षण क्या है? खरे धर्माभिमान का लक्षण यह है कि व्यक्ति स्वयं अधर्म आचरण नहीं करता है और दूसरे ने किए हुए अधर्म आचरण को वो सहन नहीं कर सकता है। ये दो गुण जब हमारे अंदर आते हैं तो हम कह सकते हैं कि खरा धर्माभिमान हम में निर्माण हुआ। और इसके लिए सबसे आवश्यक जो बात है कि हमारे जीवन में साधना का प्रारंभ, एक मनुष्य करके, एक परिवार का घटक करके, एक राष्ट्र की इकाई करके और एक धर्म का घटक करके साधना की जीवन में क्या क्या उपयोगिता है वो बहुत संक्षेप में हम जान कर लेंगे।
सबसे महत्व की जो बात है कि जीवन की प्रतिकूलता में स्थिर होकर आनंद रहने की कला ये साधना हमें प्रदान करती है। हम धर्म रक्षण और हिंदू रक्षण और हिंदू राष्ट्र की स्थापना का कार्य कर रहे हैं। इस राह पर संघर्ष अटल है। संघर्ष यानी प्रतिकूलता, और प्रतिकूलता में अगर हमें स्थिर और आनंद से अगर जीवन आगे लेके जाना है तो हमें साधना करनी होगी। साधना से क्या होता है, क्योंकि हम जब कार्य करते हैं तो अधिक शारीरिक बल, मानसिक बल और कहीं पर बुद्धि बल का उपयोग होता है। परंतु साधना से जब आत्मबल जागृत होता है तो जीवन में आ सकने वाली निराशाओं के प्रसंग में हम स्थिर रहकर जब आनंद रहते हैं, तब हम जो कार्य कर रहे हैं, हम जो धर्म कार्य कर रहे हैं, वह साधना करके होता है। साधना से ईश्वर प्राप्ति संभव है। हम निष्कामता से जब हिंदू राष्ट्र की स्थापना का कार्य कर रहे हैं तो निष्काम कर्मयोग के अधिकारी बनने के कारण हमारी आध्यात्मिक उन्नति और ईश्वर प्राप्ति दोनों साध्य होती है। ये हो गया हमारे व्यक्तिगत जीवन का महत्व। परंतु हम समष्टि में है, हम संगठनों के साथ कार्य करते हैं, संगठनों का एकत्रीकरण करते हैं और हिंदू राष्ट्र की स्थापना के लिए आंदोलन कर रहे हैं, तो उसके दृष्टि से साधना का क्या महत्व है? तो साधना करने से जब चेतना की अनुभूति होती है, हमारी वाणी में, हमारे अंदर जब चेतना की जागृति होती है, तो उसका क्या लाभ होता है? हमें संवाद करना होता है, हमें किसी से मिलकर अपना पक्ष उनके सामने रखकर उनके मन की शंका और भ्रम को दूर करना होता है। हमें सभाओं में जाके विषय रखना होता है, अन्य संगठनाओं को दिशा दो, हमारे कार्यकर्ताओं की बैठक है उसमें कार्यकर्ताओं को दिशा दे। जब हमारे वाणी में चेतना आती है तो चेतना के कारण ये कार्य करना सुलभ होता है। हमको तो पुलिस प्रशासन से भी जाकर मिलकर संवाद करने की आवश्यकता होती है। तो ये चेतना के कारण जब हम कार्य करते हैं तो हमारी स्वयं की क्षमता बढ़ती है, कार्य की फल निष्पत्ति बढ़ती है, शारीरिक क्षमता बढ़ती है। हम जिनके सानिध्य में जाते हैं उनकी शारीरिक क्षमता बढ़ के जब उसमें उत्साह निर्माण होता है तो मोटिवेशनल स्पीच देने के बाद एक दो दिन के लिए उत्साह निर्माण होना और साधना के बल पर, अंतर्गत चेतना के जागृति के बल पर निरंतर उत्साह में रह के कार्य करना, ये साधना का जीवन का सबसे बड़ा एक फल होता है। तो ये बात हमें समझने की आवश्यकता है कि बिना साधना के हम धर्म कार्य कर पाए यह संभव नहीं है। और ऐसा विचार अगर हमारे मन में है तो ये हमारे अंदर के अहंकार का एक लक्षण है, यह हमें ध्यान में लेने की आवश्यकता है। जहाँ सबसे बड़ा धनुर्धर अर्जुन स्वयं भगवान श्री कृष्ण के बिना विजय नहीं हो पाया है, तो भगवान श्री कृष्ण के बिना या साधना के बिना हम कुछ धर्म क्षेत्र में दिव्य कर पाए ऐसा संभव नहीं। और इसलिए बंधुओं, आज ही हमें साधना को प्रारंभ करना चाहिए। अब हम कुछ ना कुछ अभियान चलाते हैं। अभियान का यशस्विता का मूल मंत्र क्या है? जब छत्रपति शिवाजी महाराज हिंदवी साम्राज्य निर्माण करने का प्रयास कर रहे थे तो समर्थ स्वामी रामदास जी ने उन्हें एक मंत्र बताया था। उस एक मंत्र का मैं हिंदी में अर्थ बताता हूँ। वे कहते हैं कि आप जो कुछ आंदोलन करना चाहते हैं, आप जो कुछ अभियान लेना चाहते हैं, ज़रूर ले, अपने यथाशक्ति से प्रारंभ करें, परंतु विजय आपको तभी मिलेगी जब आपके आंदोलन का अधिष्ठान अगर ईश्वरीय है, धर्मपरायण है, तो उसमें आपको विजय मिलेगा। और इसलिए हम जो कुछ कार्य कर रहे हैं उसका अधिष्ठान धर्म या ईश्वर नहीं है। तो छत्रपति शिवाजी महाराज जी के जीवन का ये सबसे बड़ा मूल मंत्र हमें ध्यान में लेकर साधना के मार्ग पर आगे जाने की प्रक्रिया हमें करना है। शायद आपको भी यह प्रश्न किसी ने पूछा हुआ होगा, क्योंकि मुझे बहुत बार पूछा जाता है कि हम जिससे लड़ रहे हैं वो तमोगुणी शक्तियाँ हैं, रजतमात्मक शक्तियाँ हैं, तो क्या उनसे लड़ने के लिए हमें भी रजतमात्मक होना पड़ेगा? वो जैसे है वैसे होकर हमें लड़ना पड़ेगा? क्योंकि व्यवहारिक स्तर पर जब भी किसी संघर्ष की तुलना होती है या युद्ध की तुलना होती है तो आपके पास संख्यात्मक आर्मी कितनी है, गुणात्मक आर्मी कितनी है, या आपकी साधन सामग्री कितनी है, या आपकी आर्थिक क्षमता कितनी है, इसका ही विचार किया जाता है। परंतु अगर हम धर्म की बात कर रहे हैं और अगर हम धर्म की स्थापना की बात कर रहे हैं तो हमें कुछ अलग परिप्रेक्ष्य में चिंतन करने की आवश्यकता होती है। सत्वगुण रजतमात्मक गुणों पर विजय पाता है, या अपने अंदर की दुष्प्रवृत्तियां यानी रजतमात्मक प्रवृत्ति सत्वगुणी आचरण, विचार, चिंतन और साधना के कारण संभव होता है।
और इसलिए ये बात ध्यान में रखिए कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी को रावण को मारने के लिए किसी मंदोदरी या किसी शूर्पणखा का अपहरण करके लाना नहीं पड़ा था। वो उसी मर्यादा में जाकर उन्होंने उसी मर्यादा से आखिर तक उनको एक अवसर देकर अपने सत्वगुणी, वो तो गुणातीत थे, फिर भी हमें समझने के लिए एक सत्वगुणी आचरण से उन्होंने तमो प्रवृत्तियों को जीतकर हमारे सामने उदाहरण रखा है। और इसलिए हमें सत्वगुणी बनकर ही ये धर्म युद्ध जीतना है, ये ध्यान में रखना होगा। बहुत बार प्रश्न आता है कि ये जो जिहादी आतंकवादी है या गज़वा हिंद करने की बात कर रहे हैं, वो इतना बुरा कर रहे हैं, परंतु वो यशस्वी क्यों हो रहे हैं? क्योंकि पहले सत्र में हमने देखा कि हम पराभूत हो रहे हैं और वो यशस्वी हो रहे हैं। तो उनका मार्ग गलत होगा, पंथ गलत होगा, परंतु पंथ के अनुसार वो 5 बार नमाज पढ़ेंगे, पंथ के अनुसार वेशभूषा करेंगे, उनको शर्म नहीं आएगी, पंथ के अनुसार उनको जो कुछ आज्ञा मिली है उसके अनुसार वो कार्य करेंगे। तो रजतमात्मा क्यों न हो, उनको वो शक्तियों का सहायता मिलती है। परंतु हिंदू के पास सत्वगुणी इतनी देवता, इतने अवतार और उनकी दिव्यता और उनकी शक्ति है, परंतु धर्म शिक्षा के अभाव में, धर्म शिक्षा के अभाव के कारण, साधना के अभाव में अपने धर्म को न जानकर, न आचरण कर जब हम धर्म कार्य करते हैं तो पराभव होने की संभावना होती है। और इसलिए हमें आज से ही साधना को प्रारंभ करके ये धर्म युद्ध कैसे जीते उसके लिए हमें प्रयास की आवश्यकता है। अब हमारे मन में आता है कि अगर हमने साधना शुरू किया तो हम संख्या में है कितने, परंतु अभी तो हम बहुसंख्यक हैं, फिर भी नहीं जीत रहे हैं। ये सत्य को अगर जानते हैं तो हमें संख्याबल देखने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि भगवान किसकी रक्षा करते हैं, धर्म किसकी रक्षा करता है, ये तत्व को अगर हम जानते हैं तो हमारी रक्षा होगी और हमारा विजय भी होगा। और इसलिए हमें ये ध्यान में रखना होगा कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है और वो सभी संकटों से अपने भक्तों का रक्षण कर सकते हैं। और जिस तरह से कम संख्या वाले पांडव विजय हुए थे, उस तरह से कम संख्या वाले धर्मनिष्ठ हिंदुत्ववादी संगठना, धर्मनिष्ठ साधक, वो भगवान की कृपा से, भगवान के आशीर्वाद से निश्चित विजय होंगे, यह हमें जानने की आवश्यकता है। तो साधना साधना यानी करना क्या है हमें? तो हम सब धर्मवीर है, हम सब धर्म योद्धा है। हमको नाम जप करना होगा और जितना निरंतरता से कर पाए उतने निरंतरता से करना होगा, क्योंकि कलयुगे नाम ही आधारा, नाम जप से ही भगवान से अनुसंधान संभव है। अब धनुर्धर तो भीष्म भी थे, धनुर्धर कर्ण भी था, धनुर्धर अर्जुन भी था, परंतु अर्जुन रूपी धनुर्धर को विजय कैसे प्राप्त हुआ? अर्जुन केवल धनुर्धर नहीं था, वो भगवान कृष्ण का अखंड नाम स्मरण करता था और नाम स्मरण करने के कारण उसका बाण लक्ष्यभेदी हो जाता था। तो साधना करके हम जो कार्य करेंगे और हमारा उद्देश्य अगर हिंदू राष्ट्र है तो हमारा कार्य भी लक्ष्यभेदी होगा और अर्जुन को जैसे यश मिला वैसे यश हमें भी मिलेगा, यह निश्चित है। यह हमें ध्यान में लेना होगा। अब ईश्वर या धर्म किसकी रक्षा करता है? धर्मो रक्षति रक्षिता, या ईश्वर भक्तों का रक्षण करता है। भाई देश संकट में है, समाज में अकाल है, तो मैं रक्षण करूंगा। भगवान का क्या आश्वासन है? परित्राणाय च साधूनाम न मे भक्त प्रणश्यति। आपने कहीं सुना कि हिंदू संकट में है तो मैं अवतार लूंगा करके? क्योंकि हिंदू तो सेक्युलर भी है, हिंदू तो कम्युनिस्ट भी है, तो क्या उनके रक्षा के लिए भगवान ने अवतार लेना है? हिंदू तो कौरव भी थे, हिंदू तो पांडव भी थे, तो भगवान ने किसका पक्ष लिया? तो जो साधना कर रहे थे, जो धर्मनिष्ठ थे, जो धर्म आचरण कर रहे थे, उनका पक्ष भगवान ने लिया। तो हम पर भगवान की कृपा हो और भगवान हमारे पक्ष में खड़े हो, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें साधना करना होगा, हमें भक्त बनने की प्रक्रिया में रहना होगा और छोटे से प्रयासों से ही खुश होकर, जो राम छोटे से गिलहरी को कृपा करते हैं, तो आप सभी ने अपना जीवन राष्ट्र और धर्म की रक्षा के लिए समर्पित किया है, तो आपके पीछे तो भगवान को दौड़ के आना पड़ेगा। इसलिए आप सबसे मैं विनती करता हूँ कि आप साधना का प्रारंभ करें।
अब प्रश्न आता है, नाम जप कौन सा करें? जिनको गुरु मंत्र मिला है वो गुरु मंत्र का नाम जप करें। जो उपास्य देवता का नाम जप कर रहे हैं वो उपास्य देवता का नाम जप करें। जिन्होंने अभी तक नाम स्मरण नहीं शुरू किया वो भगवान श्री कृष्ण का नाम स्मरण शुरू करे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, क्योंकि अभी धर्म स्थापना का समय पास में आ रहा है। हिंदू राष्ट्र स्थापन होने के बाद हमें राम जी का नाम जप करना होगा, क्योंकि फिर जब हिंदू राष्ट्र स्थापित होगा तो उसको राम राज्य में परिवर्तन करने के लिए उन सभी मर्यादाओं को हमको आचरण में लाके उस चरित्र से हमें एकरूप होना होगा। तो साधना एक हिंदू होने के नाते, एक धर्मरक्षक होने के नाते, साधना एक मनुष्य जीवन का सार्थक करने नाते, और साधना ये हिंदू राष्ट्र स्थापन करने हेतु अत्यंत आवश्यक बाब है। मैं ईश्वर के चरणों में यही प्रार्थना करता हूँ कि आपको साधना के लिए वो शक्ति, बुद्धि और भक्ति प्रदान करे, वो भविष्य के धर्म कार्य के लिए आपको निमित्त बनाए, आपके माध्यम से हिंदू राष्ट्र राम राज्य की स्थापना करे और आप सबका उद्धार हो, ऐसी प्रार्थना करते हुए मैं अपने वाणी को यही विराम देता हूँ। आप सभी को प्रणाम।